गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, केम छो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे और जमकर मेहनत कर रहे होंगे। और कितनी खुशी की बात है आहा कि फर्स्ट ऑफ अगस्त को एग्जाम हो रहा है, मतलब कोर्स पूरा करने के बाद एक पूरा रिवीजन का हमको मौका मिलेगा और हम अच्छे से पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे। और मैंने पहले भी आपसे कहा है बेटा, कम से कम 5000 कमांडोज मेडिकल कॉलेज के अंदर पहुंचना चाहिए और हम भर देंगे जो देश के टॉप के जो मेडिकल कॉलेज हैं सब में बायोमेंटर्स के कमांडोज होना चाहिए, ठीक है ना बेटा। यानी ये शुरुआत है और यहां से हम जो है वो अब बहुत आगे जाएंगे, इसलिए हमको जमकर मेहनत करना है। और मैंने पहले भी आपसे कहा था बेटा कि जो क्रैश कोर्स है वो डेट के बाद है ना, अभी सही टाइम है कि हमें मालूम चल गया कि कब एग्जाम होगा, तो हमारा जो इस बार का क्रैश कोर्स होगा वो बिल्कुल एक्सटेंडेड क्रैश कोर्स होगा। इसमें कि हम पूरा सिलेबस एक बार जो है पूरा, और मैंने जो है सारे फैकल्टीज को बोल रखा है कि हम हंड्रेड परसेंट जो है वो एनसीईआरटी के सारे बोल्ड पॉइंट्स है, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, biology, सबको कवर करते हुए चलेंगे। और हम जो है वो एक बार फिर से पूरा कोर्स अच्छे से करेंगे, एक बार पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, फिर से करेंगे हम और देखते हैं कौन रोकता है हमको। और इस बार हमको सबसे ऊपर झंडा लगा के आना है बायोमेंटर्स का, समझ गए बेटा के। और ये सब आपको करना है, मेरे साथ जो है मेहनत करते रहिए बेटा। और हम लोग भी जो है वो मतलब शपथ लिया है हमने कि जब तक ए I R one से टेन तक में बायोमेंटर्स के बच्चे नहीं होंगे रुकेंगे नहीं हम, ठीक है, मेहनत करते रहेंगे। और ये आपको कर दिखाना है बेटा। चलिए तो कंटिन्यू करते हैं बेटा। आज, आज का हमारा चैप्टर जो है वो है, जो एक्सक्लूसिव लेक्चर है वो है biodiversity के ऊपर। और biodiversity की खास बात सुन लीजिए बेटा अच्छे से कि यहां से क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है। और अभी सबसे बड़ी समस्या क्या है इस चैप्टर में, कुछ आंकड़े हैं, कुछ डेटा है और वो डेटा हमें याद रखना है बेटा, क्या वो हमें दिमाग में रखना है। कुछ साइंटिस्ट के नाम है, कुछ थ्योरीज हैं और वो हमको दिमाग में रहना चाहिए। तो आज हम क्या करेंगे, आज हम जो है दो पन्ने में, दो पेज में हम शॉर्ट नोट बनाने की कोशिश करेंगे इस चैप्टर के। जो बोलूंगा वही वही नोट करना है हमको, ठीक है बेटा, क्लियर? चलो ना, तो इस चैप्टर में टारगेट हमारा यह है कि हम जल्दी से जल्दी क्विक इसको रिवाइज करते हैं, सारे बोल्ड कॉन्सेप्ट को, ब्रॉडर कॉन्सेप्ट को देखते हैं। ये लेक्चर उन बच्चों के लिए नहीं है जिन्होंने एक बार biodiversity को मेरे लेक्चर से ध्यान से नहीं पढ़ा है। कारण यह है कि मैंने अपने लेक्चर में चैप्टर की सोल तक पहुंचा हूं, मैंने एक एक चीज को बहुत डिटेल में बतलाया है। एक बार कम से कम आपको वो पढ़ना पड़ेगा बेटा, ठीक है। उसके बाद रिविजन के लिए ये लेक्चर बहुत अच्छे हैं कि आप रिवाइज कर सकते हैं इससे आप, ठीक है ना। लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करता हूं कि जो बच्चे यदि उसको बिल्कुल नहीं पढ़े वो सीधा ही आके पढ़े, तो बेटा ऐसा लगेगा आपको कि सर ने कुछ छोड़ दिया है, सर ने कुछ अच्छे से नहीं बताया, तो ऐसा लगेगा आपको। तो अभी क्या है, चूंकि यहां पर हम उन बच्चों के लिए मेहनत कर रहे होते हैं जो एक बार पूरा रेगुलर पढ़ चुके होते हैं, एक बार पूरा कोर्स कर चुके होते हैं, तो उसमें क्या होता है उनको मालूम है कि सर ने क्या पढ़ाया है, तो उसमें से ब्रॉडर कॉन्सेप्ट को हमें यहां पर लेना होता है, ठीक है, क्लियर। तो चलिए, तो अब हम जो है इसमें कुछ बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा जिन पर हम बात करेंगे यहां पे हम के। देखो आप आपको याद रखें कुछ डेटा है जो आपको दिमाग में नोट कर लेना के, यानी आपको कुछ डेटा जो है बिल्कुल वन बाई वन आपको कुछ डेटा नोट करते जाना है बेटा यहाँ पे, ठीक है। आपको कुछ डेटा दिमाग में रखना है वन बाई वन।
पॉइंट नंबर वन पे आते हैं हम। पॉइंट नंबर वन हमने कहा biodiversity, ठीक है। देखिए ट्वेंटी थाउजेंड स्पीसीज आंट्स की, चींटियों की हैं, ठीक है। थ्री लाख बीटल्स की स्पीसीज है, ठीक है। ट्वेंटी एट थाउजेंड फिशेस की स्पीसीज हैं, ठीक है। और ट्वेंटी थाउजेंड जो है वो ऑर्किड प्लांट है, ऑर्किड, ऑर्किड की स्पीसीज के। अब ये आंकड़ा क्यों लिखना है आपको, क्योंकि एग्जामिनर जो है एनसीईआरटी पर बेस्ड क्वेश्चन करता है जनरली, पूछ लेगा आपसे कि सबसे अधिक, अधिक से कम के क्रम में जमाओ। अब चार का आंकड़ा दे रखा है यहाँ पे उन्होंने, आपसे रैंडम दूसरा नहीं पूछेगा वो, जो डेटा उसने दे रखा है वो आपसे पूछेगा। तो पहला पॉइंट तो हमने क्या किया, हमने ये डेटा लिख लिया। अरे सिंपल सी बात है, बायोलॉजिकल वर्ल्ड में कितनी डाइवर्सिटी है, बायोलॉजिकल वर्ल्ड में कितनी डाइवर्सिटी है, उसका मतलब है biodiversity के। तो हमने कहा यहां पे पहला पॉइंट, पॉइंट नंबर वन, बीस हजार प्रजातियां हैं आंट्स की, तीन लाख हैं बीटल्स की, अट्ठाईस हजार है फिशेस की, बीस हजार होती है बेटा ऑर्किड की, ठीक है ना। चलो ये भी नोट किया हमने यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर टू पे आते हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर टू की बात करते हैं हम यहाँ पे, पॉइंट नंबर, अरे पॉइंट नंबर टू पे आते हैं हम, पॉइंट नंबर टू, ठीक है। टर्म, कौन सा टर्म? biodiversity टर्म किसने दिया ये? ये दिया एडवर्ड विल्सन ने। तो हमने लिख लिया एडवर्ड विल्सन। अब कौन सा टर्म की बात कर रहे हैं हम? biodiversity टर्म की बात कर रहे हैं। किसने दिया ये? एडवर्ड विल्सन ने दिया। नोट कर लेने का है यहां पे एक छोटे से टर्म, आप चाहो तो पूरा लिख लो, term biodiversity given by Edward Wilson. क्यों लिखते हो इतना सारा? के टर्म किसकी बात कर रहे हैं? अब चैप्टर पढ़ रहे हैं biodiversity, उसी की बात कर रहे हैं हम। टर्म एडवर्ड विल्सन ने दिया। तीसरा पॉइंट लिखेंगे यहां पे हम, ठीक है। अब यहां पे तीसरा पॉइंट लिखेंगे यहां पे हम कि biodiversity के हमने क्या किया, हमने लिखा यहां पे जो है वो टाइप्स, टाइप्स ऑफ biodiversity हमने लिखा नंबर एक जेनेटिक डाइवर्सिटी, ठीक है। दूसरा लिखा हमने species diversity, then ecological diversity. Point number four जेनेटिक डाइवर्सिटी, देखो बेटा नोट कर आप यहां पे थोड़ा सा नोट करने का है, समझने से ज्यादा यहां पे नोट करने का क्या पॉइंट दिमाग में रखना है, ठीक है। किस लेवल पे होगा बेटा ये? ये होगा जेनेटिक लेवल पे होगा ये, ठीक है, क्लियर है ना। मतलब जो है एक प्रजाति में जेनेटिक लेवल पे कितने तरह के एलील्स प्रेजेंट हैं, तो ये जेनेटिक लेवल पे होगा, जेनेटिक डाइवर्सिटी जेनेटिक लेवल पे होगा, कितने तरह के जीन्स प्रेजेंट है, कितने तरह के एलील्स वहां प्रेजेंट है के। और इसका एग्जांपल याद रखिएगा आप, यहां पे इन्वर्टेड कॉमा में एग्जांपल लिख लीजिए बेटा, ठीक है, रोवुल्फिया वोमिटोरिया, रोवुल्फिया वोमिटोरिया, ठीक है। कहां मिलता है आपको ये? ये मिलता है आपको जो है वो हिमालयन रेंजेस में। कहां मिलता है ये आपको? हिमालयन रेंजेस में मिलता है आपको ये, ठीक है। क्या होता है इसके अंदर? इसके अंदर होता है, होता है रजरपाइन नाम की दवा इसके अंदर मिलती है, रजरपाइन नाम की दवा इसके अंदर हमको मिलती है, ठीक है ना, क्लियर है ना। अब ये क्या है, छोटी सी बात है कि रोबोल्फिया वोमिटोरिया कहां मिलता है? हिमालयन रेंजेस में मिलता है। कौन सी मेडिसिन उसके अंदर होती है? रजरपाइन होती है। के किसको रिप्रेजेंट करता है? ये जेनेटिक डाइवर्सिटी को रिप्रेजेंट करता है। अलग अलग हिमालयन रेंजेस पे इसके अलग अलग हमको जो है वो इसके अलग अलग तरह का जेनेटिक कंपोजिशन, जेनेटिक एलील वाले हमको रोबोल्फिया वोमिटोरिया प्लांट हमको देखने मिलते हैं। के फिर इसके बाद हमने बात किया, हमने कहा नोट कर लेना बेटा पे fifty thousand genetic genetic different variety of rice के पचास हजार जेनेटिक डिफरेंट वैरायटी होती है राइस की और एक हजार होती है मैंगो की। के fifty thousand genetic different strain rice के हैं, वन थाउजेंड जो है मैंगो के। तो नोट कर लेते हैं, आप नोट कर लीजिए बेटा यहाँ पे, ठीक है। मैं ऊपर लिख रहा हूं, आप नीचे जो है वो नीचे लिखिएगा इसमें, ठीक है। राइस फिफ्टी थाउजेंड वेरिएंट्स, ठीक है, ठीक है, fifty thousand variant genetic level पे बात करें कि मैंगो क्या लिखा हमने मैंगो के बारे में, किसके वन थाउजेंड वेरिएंट, जेनेटिक वेरिएंट हमको देखना, किस जेनेटिक डाइवर्सिटी की बात कर रहे हैं हम, के जेनेटिक वेरिएंट हमको देखने मिलते हैं, ठीक है। अब ये क्या है बेटा, ये छोटी छोटी बातें और यही एग्जाम के कोर पॉइंट, यही एग्जाम के कोर पॉइंट जो आपको पता होना चाहिए बेटा, ठीक है, क्लियर, ठीक है। अब इसके बाद क्या लिखे हम, इसके बाद हम यहां पर लिखते हैं कि हमने ये देखो ये लिखा हमने यहां पे ना। इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं कि जो है स्पीसीज डाइवर्सिटी। लिखिएगा आपके, मेरे पास जगह नहीं है तो मैं, मैं आपको बताता हूं आप कैसे लिखिए इसको, आप लिखिएगा इस पे स्पीसीज डाइवर्सिटी, ठीक है। मैं इसको जो है वो फिर से इसको मैं लेता हूं एक मिनट, ठीक है। स्पीसीज डाइवर्सिटी, ठीक है, यहाँ पे स्पीसीज, पॉइंट नंबर सिक्स है ना ये, स्पीसीज डाइवर्सिटी, ठीक है। अगली बार मैं एक स्लाइड खाली रखूंगा अगली बार, ताकि दिक्कत ना हो मुझे, ठीक है। स्पीसीज डाइवर्सिटी कहां होता है? ये स्पीसीज के लेवल पे होता है, स्पीसीज लेवल पे होता है बेटा ये, ठीक है, ठीक। फिर आपको लिखना है सिर्फ वेस्टर्न घाट एम्फीबिया, ठीक है। अब आपको याद रखना है वेस्टर्न घाट में मोर एम्फीबिया की वैरायटी प्रेजेंट है as compare to the Eastern Ghat. अब ये तो देखो आपको पढ़ना पड़ेगा एक बार याद के। यहां पे हम शॉर्ट नोट में क्या कर रहे हैं, हम शॉर्ट टर्म को टर्म को लिख रहे हैं, छोटे टर्म को लिख रहे हैं जिससे हम याद रख सके कि इतना सा लिखा है कि स्पीसीज डाइवर्सिटी स्पीसीज के लेवल पे होती है, वेस्टर्न घाट में एम्फीबिया की अधिक स्पीसीज देखने मिलती है as compare to the Eastern Ghat, ठीक है। फिर आते हैं हम पॉइंट नंबर सेवन पे आते हैं। पॉइंट नंबर सेवन क्या कहता है आपसे, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ठीक है, किस लेवल पे होती है ये? इकोसिस्टम लेवल पे होती है ये, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है, इकोसिस्टम लेवल पे होती है बेटा ये। और सिंपल सी बात है कि ये डाइवर्सिटी जो होती है वो इकोसिस्टम लेवल पर पाई जाती है यहाँ पे के, क्लियर। अब देखो सिंपल सी बात है ना, यहां पे लिखा हमने India is having more ecological diversity as compare to the Norway, वहां तो बर्फी बर्फ जमा है के, ठीक है। तो हमारी कंट्री में जो है वो अधिक एक अधिक जो है इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, हमारे पास जो है डेजर्ट भी है, हमारे पास जो है वो हर तरह का हमारे पास ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, डेसिडुअस फॉरेस्ट, फॉरेस्ट कई तरह के प्रेजेंट के, तो हमारे पास क्या है इसकी जो है डाइवर्सिटी, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी ज्यादा है as compare to the Norway के, समझ गए, ठीक है। अब ये क्या हुआ, ये हमने जो चो, जो थोड़े छोटे छोटे पॉइंट लिखे ना, इन पॉइंट पर पूरी थ्योरी रिकॉल करना चाहिए। यानी पूरा चैप्टर, आप क्या सोचते हो कि पूरा चैप्टर रट लेंगे हम, नहीं, ऐसे काम नहीं बनेगा। आपको उस चैप्टर को जो है वो पॉइंट्स है ना, जैसे होता है ना कि एक, एक धुरी होती है उस पर पूरा सिस्टम घूम रहा होता है, तो वो धुरी है ये पॉइंट, उस पॉइंट से आप पूरी चीज को रिकॉल कीजिए आप इसको, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें हम नेक्स्ट अगला पॉइंट के, तो पॉइंट कितने हो चुके थे हमारे पॉइंट अब तक जो है, हम तक जो है सेवन पॉइंट कर चुके हैं के, है ना। तो हम पॉइंट नंबर एट पे आते हैं हम, ठीक है, पॉइंट नंबर एट की बात करते हैं यहाँ पे हम, ठीक। आपको क्या लिखना है बेटा यहाँ पे, आपको बताना है कि एज पर आईयूसीएन, ठीक है, आईयूसीएन बताइए फुल फॉर्म क्या होता है, होमवर्क आपके लिए, आप थोड़ा सोचिए बताइए, तो लिखिए इसको के, अरे मैं नहीं बोलूंगा, आप ये तो सब बता एक बार आपको पढ़ा चुका हूं तो आपको मालूम होना चाहिए कि आईयूसीएन का फुल फॉर्म क्या होता है बेटा, बताइए जरूर, ठीक है ना, ठीक। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म क्या होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई नहीं बोला, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ठीक है ना, ठीक है, उसका फुल, फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। फिर आपको बताना है कि आईयूसीएन के अकॉर्डिंग क्या है, तकरीबन जो है वो मोर देन 1.5 मिलियन के मिलियन जो है वो स्पीसीज जो है वो प्रेजेंट है के प्लांट, प्लांट एनिमल के स्पीसीज, यानी जो प्लांट और एनिमल को मिलाकर आप बोलेंगे तो तकरीबन 1.5 मिलियन से अधिक स्पीसीज जो है वो प्रेजेंट है यहाँ पे, ठीक है ना, क्लियर। फिर पॉइंट नंबर 10 लिखा हमने मोर स्पीसीज, तो क्या लिखा हमने, ट्रॉपिक्स में टेम्परेट की तुलना में, टेम्परेट में एल्पाइन की तुलना में के स्पीसीज अधिक होती है ट्रॉपिक में, देन उससे कम टेम्परेट में, और सबसे कम होती है एल्पाइन रीजन में, ठीक है ना, क्लियर। फिर पॉइंट नंबर 11 लिखा आपने रॉबर्ट में, रॉबर्ट में, ठीक है, 7 मिलियन स्पीसीज, उन्होंने कहा कि तकरीबन प्रकृति में 7 मिलियन स्पीसीज जो है प्रेजेंट है, उन्होंने एक आंकड़ा दिया के। और ये रॉबर्ट में जो है ये लिख लो 2021 नीट आएगा, ठीक है। रॉबर्ट मे ने 7 मिलियन स्पीसीज के बारे में हमको बताया कि ग्लोबल डाइवर्सिटी जो है वो सात लाख, सात, सात मिलियन, सत्तर लाख के सेवन, सेवन मिलियन इस प्रजातियां जो है वो हो सकती हैं, ठीक है ना, ठीक है। आईयूसीएन कहता है 1.5 मिलियन, ये कहते हैं 7 मिलियन, ठीक है, क्लियर। चलिए पॉइंट नंबर 12 पे आते हैं हम यहाँ पे। पॉइंट नंबर 12, थोड़ा बोर लेक्चर लग रहा होगा आपको, biodiversity से थोड़ा बोर लगता है कई लोगों को, परंतु आप रेगुलर लेक्चर देखना, दिल को छूने वाली बातें हैं बेटा उसके अंदर के। अभी समझो बात को, अभी हम क्या कर रहे हैं, एक बोर चैप्टर में से हम जो है वो कुछ पॉइंट निकाल रहे हैं जो हमें, हमको कोई डेटा है, ये, ये आंकड़े हैं बेटा, यदि इसको एक जगह पे नहीं लिखा ना तो हम एग्जाम में गलती कर देंगे। तो अभी हम ब्रीफिंग, ब्रीफिंग पॉइंट को तैयार कर रहे हैं यहाँ पे हमके, ठीक है। फिर याद रखिए तकरीबन, अब यहां पे कहते हैं यहाँ पे तकरीबन seventy percent, seventy percent animal species हैं, किसमें से, 7 मिलियन में से के। फिर पॉइंट नंबर 13 लिखा हमने यहां पे, तकरीबन 22% प्लांट स्पीसीज हैं, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं, हम उसमें एल्गी, फंजाई, ब्रायोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियो। आप बोलोगे फंजाई क्यों? अरे भाई पहले फंजाई को प्लांट में शामिल करते थे, इसलिए टेक्निकली यहां पे लिखा हुआ है फंजाई क्या, ठीक है। तो फंजाई अलग किंगडम होता है, परंतु यहां पे लिखा है एनसीईआरटी उन्होंने वैसा ले के 22% प्लांट स्पीसीज होती है बेटा यहाँ पे, ठीक है ना, क्लियर। फिर पॉइंट नंबर 14, ठीक है, तकरीबन 70% ऑफ एनिमल स्पीसीज क्या होते हैं? इंसेक्ट होते हैं, ठीक है। तकरीबन सेवेंटी परसेंट, सत्तर परसेंट के आसपास जो एनिमल स्पीसीज हैं वे क्या है बेटा? वे हैं इंसेक्ट्स। वो क्या, वो क्या है? वो है कीट है वो, ठीक है, clear. Among animal insects are the most species rich taxonomic group, जो कि 70% टोटल होता है, मतलब हर 10 एनिमल में से प्लेनेट में, प्लेनेट में 7 एनिमल जो है वो इंसेक्ट होते हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर 15, आप बोलोगे कहां से निकालोगे पॉइंट? आप गौर से देखो, ठीक है, आप देख रहे हो इनवर्टिब्रेट में, इनवर्टिब्रेट में क्या देख रहे हो आप? आप देख रहे हो इनवर्टिब्रेट में सबसे बड़ा ग्रुप होता है बेटा इंसेक्ट्स का, ठीक है ना, क्लियर, देख रहे हैं आप के। और अदर एनिमल ग्रुप के अलावा जी हमारे नंबर 2 पे इंसेक्ट का नंबर 2 पे क्या होता है? मोलास्का, मोलास्का नंबर 2 पे, मोलास्का नंबर 2 पे होता है। देखो तो क्या लिखा हमने यहाँ पे, हमने यहाँ पे ऐसे लिख लेते हैं इसको हम, ठीक है, इसको हम ऐसे लिख लेते हैं, ठीक। इंसेक्ट्स मतलब क्या हो गया बेटा? आर्थ्रोपोडा, ठीक है, अधिक होते हैं किससे? मोलास्का से, ठीक है, मोलास्का से अधिक होते हैं, क्रस्टेशियन, मोलास्का क्रस्टेशियन, क्रस्टेशियन से अधिक होते हैं, ठीक है, एंड then ये तीन सब देखो, बाकी में अदर में क्या, अदर में सब आ गए बेटा, बाकी अदर में चूंकि सब आ गए, ठीक है, इंसेक्ट है, देन मोलास्का है, क्रस्टेशिया है, और उसके बाद लिखा ना अदर एनिमल को, तो उसमें सारे शामिल है उसमें, तो आप, आप उसको सबसे बड़ा कैटेगरी नहीं मान सकते कि उसमें जो कि मल्टीपल चीजें उसके अंदर इंक्लूडेड है, क्लियर, ठीक है। फिर हम आते हैं वर्टिब्रेट्स की बात करें तो सबसे वर्टिब्रेट में सबसे अधिक, जब हम पॉइंट नंबर 16 लिया यहाँ पे हमने वर्टिब्रेट्स में सबसे, जब हमने कहा वर्टिब्रेट की बात की यहाँ पे, तो हमको बिल्कुल जैसे मैं कह रहा हूं उसको एग्जाम में ऐसी आएगा, फिश सबसे अधिक प्रेजेंट है बेटा। फिश के बाद क्या देखा आपने? बर्ड्स दिखाई पड़ रहे हैं आपको यहाँ पे, बर्ड्स। उसके बाद क्या देख रहे हो आप? रेप्टाइल्स, ठीक है। उसके बाद आप क्या देख रहे हैं बेटा? ठीक है। फिर अब हम कहते हैं यदि मैं, मैं देखो मेरे, मेरे विचार में जो है यहाँ पे जो है एम्फीबियन और मैमल्स ऑलमोस्ट बराबर हमको दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना, मतलब ज्यादा अंतर नहीं है यहाँ पे। हम तो हम क्या करते हैं कि टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से हम यहाँ पे लेंगे, पहले मैमल्स लेंगे हम, मोर सक्सेसफुल देन एम्फीबियंस, ठीक है। तो इसमें से जो एकदम क्लैरिटी जो है, एकदम जो क्लैरिटी है वो है हमारे फिश और वर्ड, वर्ड में, ठीक है ना। बाकी तो ऑलमोस्ट बराबर हमको ये दिखाई पड़ रहा है, मामूली अंतर हमको दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे, ठीक है ना, फिश बर्ड, ठीक है, एंड रेप्टाइल्स, ठीक है। तो ये हमको दिमाग में रखना है। सबसे अरे क्वेश्चन जो आएगा वो आएगा सबसे अधिक कौन होता है, सबसे अधिक होते हैं फिश बेटा, ठीक है ना। फिर जब हम पॉइंट नंबर 17 पे आए, हमने क्या बोला, हमने कहा पॉइंट नंबर 17 पे हमने कहा कि प्लांट की बात करें तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कि आपको दिखाई पड़ रहे हैं फंजाई, एंजियोस्पर्म। अब आप बोलोगे सर दोनों बराबर दिख रहा है मेरे को, नहीं बेटा, फंजाई ज्यादा होते हैं एंजियोस्पर्म से, टेक्निक ये, ये बिल्कुल डेटा है, रिकॉर्ड डेटा है क्या, ठीक है। फिर इसके बाद आप बाकी देख रहे हैं यहाँ पे के, तो ये भी आपको याद रखना सबसे अधिक। तो क्या होता है एग्जाम में ऐसा आता है, ये मैंने देखा है क्वेश्चन, ये यहाँ पर एक्स लिख देते हैं, यहाँ पर वाई लिख देते हैं, बोलते हैं पहचानिए एक्स और वाई कौन से ग्रुप है, एक तरफ एक्स कर दिया, एक तरफ वाई कर दिया, कौन से ग्रुप है, ठीक है ना, फंजाई एंड एंजियोस्पर्म याद रखना है हमको, ठीक है ना बेटा, क्लियर। चलिए पॉइंट नंबर 18 पे आते हैं हम। पॉइंट नंबर 18 के, इंडिया मेरा देश महान, ठीक है, मैंने कहा 2.4% लैंड, ठीक है, 8.1% हमेशा बोलेंगे एट, जो एनसीईआरटी की लैंग्वेज है biodiversity 8.1% के आसपास है, पर एनसीईआरटी की लैंग्वेज लिखेंगे इसमें हम क्या बोलेंगे, इस ग्लोबल स्पीसीज के 8.5% ग्लोबल स्पीसीज डाइवर्सिटी के, मतलब जो biodiversity में हमारा कंट्रीब्यूशन है, जो हमारा biodiversity में कंट्रीब्यूशन है वो कितना है, eight point, not thirty one, it is 8.1% के, और लैंड कितना है, 2.4% लैंड है हमारे पास, लैंड हमारे पास में, ठीक है ना, क्लियर, ठीक। It is among top 12 mega diversity countries, ठीक है, क्लियर है ना, ठीक। फिर ये तो हमने आ, कुछ आंकड़ा लिखा बेटा यहाँ पे इंडिया के बारे में के। अब एक बात और बताता हूँ कि जहां मैंने अंडरलाइन किया ना, ये बड़े इंपॉर्टेंट, जो जो मैंने अंडरलाइन किया ये मैंने जो है इसका मतलब मैंने पूरे चैप्टर पे जाकर मैंने निकाला एक्स्ट्रा कि क्या इंपॉर्टेंट है, तो हम जो अंडरलाइन किया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, वो चीजें डेटा जरूरी डेटा है के। देखो क्या लिखा है इसमें, if we accept May's global estimate, अब ये मेज ग्लोबल एस्टिमेट का मतलब है 7 मिलियन स्पीसीज, तो इसका मतलब यह होता है कि अभी तक हम केवल 22% स्पीसीज के बारे में जानते हैं कि यदि हम, तो ये सीधा स्टेटमेंट, ऐसा सीधा स्टेटमेंट एग्जाम में, ये सीधा एमसीक्यू एग्जाम में आ सकता है बेटा, तो याद रख के। एंड जो 7 मिलियन स्पीसीज अब तक हमें जो, जो रॉबर्ट मैंने कहा कि 7 मिलियन स्पीसीज हो सकती है, हमको केवल 22% के बारे में जानकारी है बेटा यहाँ पे, ठीक है ना, क्लियर, ठीक। यदि हम इस प्रोपोजिशन को इंडिया में लगाते हैं तो हम पाते हैं कि 10,000 plant one lakh, one lakh plant species and around 3 lakh animal species जो है वो हमारे इंडिया में होना चाहिए, ठीक है ना, क्लियर। चलिए तो अभी ये डेटा हम दिमाग में रखते हैं, आगे बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर 19, ठीक है, पैटर्न ऑफ biodiversity, पैटर्न ऑफ biodiversity, ठीक है, लैटिट्यूड, ठीक है, अक्षांश के अकॉर्डिंग वेरी करता है बेटा, लेटीट्यूड के अकॉर्डिंग, तो लेटीट्यूड के अकॉर्डिंग वेरी करता है। और दूसरा क्या होगा बेटा, एक, एक लेटीट्यूड के अकॉर्डिंग वेरी करेगा बेटा, और दूसरा क्या होता है वो इस जो दो आ, सबसे इंपॉर्टेंट जो ग्रेड पैटर्न है biodiversity के, नंबर एक है लेटीट्यूड ग्रेडियंट है बेटा के। लेटीट्यूड में क्या लिखना है हमको, यहां पर हमको लिखना है इसमें हमको कि नॉट यूनिफॉर्म, ठीक है, biodiversity पूरी अर्थ पर यूनिफॉर्म नहीं होती है, मतलब मोर ट्रॉपिक्स में मोर होती है एज कंपेयर टू टेम्परेट, और बनाया हुआ था हमने उससे कम होती है एल्पाइन में, डेजर्ट में, ठीक है ना, ठीक, क्लियर। फिर हम कहते हैं पोल से आप जाते हैं इक्वेटर पर, ठीक है, biodiversity प्लस है तो यहां पर प्लस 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 है, ठीक है, मतलब biodiversity ये बढ़ती है, पोल से इक्वेटर की ओर जाने पर biodiversity में बढ़ोतरी होती है, ठीक है, मतलब मैक्सिमम biodiversity कहां होती है, वो ट्रॉपिक्स में होती है बेटा, ठीक है ना, ठीक। फिर ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट कहां पर है बेटा, अमेजोनियन रेन फॉरेस्ट के सबसे अधिक जो है वो कहां है, वो अमेजोनियन रेन फॉरेस्ट में बेटा, याद रखिएगा इस चीज को, ठीक है ना, क्लियर। अब यहाँ पे आंकड़ा दे रखा है, वो बहुत रिलेवेंट आंकड़ा नहीं है बेटा, तो लेकिन हमको ध्यान रखना है कि इसमें लिखा है कि यहाँ पे चालीस हजार प्लांट स्पीसीज है, तीन हजार तरह की फिशेज है, तेरह सौ तरह की बर्ड है यहाँ पे, तो ये आंकड़ा डायरेक्ट ऐसा एग्जामिनर नहीं पूछेगा आपसे नलिट के, पर हमको पता होना चाहिए कि biodiversity को हम जो देखते हैं बेटा यहाँ पे, तो हम देखते हैं कि इंसेक्ट की कई सारी बायो, हर आपको बता दूं हर रोज नए इंसेक्ट की स्पीसीज के बारे में मालूम चलता है हमको, के हर रोज नहीं बल्कि बोलूंगा कि हर घंटे हमें इंसेक्ट की नई स्पीसीज के बारे में जानकारी मिलती है। माइक्रोब की दुनिया की biodiversity के बारे में तो हमको बहुत थोड़ी सी जानकारी है। हम कहते हैं कि जितने तरह के माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है उनमें से केवल हम वन परसेंट को हम जानते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए पॉइंट नंबर ट्वेंटी पे आते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। अब देखो बेटा, मैंने आपको बताया ना कि लेटीट्यूड होता है और जो है एक, एक तो क्या हो गया बेटा, मैंने आपसे कहा कि एक तो जो है हो गया कि आपका लेटीट्यूड के अकॉर्डिंग हो गया बेटा यहाँ पे, क्या, ठीक। फिर हम क्या बात करते हैं कि जो ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में टेम्परेट की तुलना में अधिक biodiversity होती है, क्योंकि ट्रॉपिकल में सनलाइट अधिक मिलती है। अब ये देखो, ये तो अंडरस्टैंडिंग कॉमन बात है, इसको नोट करने की जरूरत नहीं है। ट्रॉपिक में सनलाइट अधिक मिलती है, प्लांट की डेंसिटी अधिक होती है, तो अधिक फूड बनता है, अधिक फूड बनेगा तो अधिक एनिमल उसके ऊपर डिपेंडेंट रह सकते हैं बेटा, ठीक है, क्लियर। अब आते हैं पॉइंट नंबर ट्वेंटी, पॉइंट नंबर ट्वेंटी पे आते हैं, वो है सेकंड जो पैटर्न है वो क्या है, वो है स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप के। और यहां पे लिख लो इसमें ट्वेंटी ट्वेंटी वन NEET एग्जाम में आएगा, मतलब आएगा ये, ठीक है ना, ठीक है। स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप, ठीक है। किसने बताया इसको बेटा? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। और यही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, मैं कह रहा हूं रिपीट होगा ये क्वेश्चन, ठीक है, रिपीट होगा ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा बेटा। कहां बतलाया इन्होंने इसको? साउथ अमेरिकन फॉरेस्ट, जंगल, बड़े फॉरेस्ट को जंगल भी कहते हैं हम, वहां उन्होंने बतलाया इसको, ठीक है ना, क्लियर, ठीक। ध्यान रखना आपको बेटा, ये कहते हैं इसका जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए बेटा। यहां पे इसका फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला है log S equal to log C plus Z log A, ठीक है, दिख रहा है आपको उसमें, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है बेटा, ठीक है, ठीक। लॉग टेबल पे ऐसा हो जाएगा बेटा ये फॉर्मूला, क्या, ठीक है। तो हमने क्या देखा इस फॉर्मूला, और इसमें क्या है बेटा, इसमें जो एस है वो क्या है, एस है स्पीसीज रिचनेस, एस क्या है, एस है स्पीसीज, ऐसे ही लिखिएगा आप जैसे करके, स्पीसीज रिचनेस, एस है स्पीसीज रिचनेस, ठीक है ना। सी क्या है यहाँ पे, सी यहां पर है वाई इंटरसेप्ट, ठीक है। जेड क्या है यहाँ पे, जेड है regression coefficient, slope of the line, slope of line, ठीक है, इसे बोलते हैं रिग्रेशन कोएफिशिएंट कहते हैं। ए क्या है यहाँ पे, ए यहां पर है एरिया, ए यहां पे है एरिया, ठीक है, है ना। तो ये बेटा ये फॉर्मूला याद रख, ध्यान रखना कि सीधा, अरे आपसे कोई बहुत बड़ा कैलकुलेशन करने को नहीं पूछेगा एग्जाम में आपसे, biology में ऐसा नहीं होता है आपसे, लेकिन वो सिंपल वो चाहते हैं कि आपको ये फॉर्मूला मालूम है या नहीं है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे आप अधिक से अधिक एरिया एक्सप्लोर करते हो, species diversity and species richness जो है बढ़ती चली जाती है अप टू ए लिमिट, क्योंकि कई कांस्टेंट लगे हुए हैं, ग्राफ जो है वो अप टू ए लिमिट की हम बात करते हैं, एक सीमा तक, एक सीमा तक जो है, एक लिमिट तक जो है, जितना अधिक एरिया आप एक्सप्लोर करोगे उतना अधिक जो है आपको biodiversity देखने मिलेगी, उतना अधिक स्पीसीज रिचनेस आपको देखने मिलेगी, ठीक है। ये इनका रिलेशन। और वो कहते हैं कि जेड का वैल्यू है ना, आपको पता होना चाहिए बेटा, पॉइंट नंबर 21, जेड क्या है बेटा, जेड यहां पर है रिग्रेशन कोएफिशिएंट, ठीक है, जो स्लोप ऑफ द लाइन है, ठीक है, इसका वैल्यू कितना होता है, इसका वैल्यू नॉर्मल, नॉर्मल वैल्यू की हम बात करें, इसका नॉर्मल वैल्यू क्या आता है, 0.1 से लेके 0.1 टू 0.2 इसका नॉर्मल वैल्यू होता है, ठीक है। लेकिन एक बहुत बड़े कॉन्टिनेंट को आप देखोगे, एक काफी बड़े कॉन्टिनेंट को देखोगे तो इसका वैल्यू कितना आएगा, 0.6 से लेके जो है 1.2 तक इसका वैल्यू आ सकता है। कब? जब आप बड़ा लार्ज एरिया, जब आप लार्ज एरिया एक्सप्लोर करोगे तब, कि इसे पूरा कॉन्टिनेंट देखा आपने, तब क्या आएगा, ये वैल्यू जो है वो आपको, आ, जो है तब ये आपका आएगा। जैसे पूरी कॉन्टिनेंट की बात करें हम, बहुत बड़े एरिया की बात करें तो पॉइंट सिक्स से पॉइंट पॉइंट टू ये वैल्यू आ सकता है। तो जो ओवरऑल फाइनल आउटकम होता है ना वो डिपेंड करता है जेड का वैल्यू के उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। एरिया बढ़ाया आपने, ठीक है, तो एरिया बढ़ाने पर आपका स्पीशीज रिचनेस कितना बढ़ता है इस बात पर डिपेंड करता है कि वहां पे जेड, वहां का स्लोप ऑफ लाइन कितना है, रिग्रेशन कोएफिशिएंट कितना है, और रिग्रेशन कोएफिशिएंट का नॉर्मल वैल्यू वन पॉइंट वन से पॉइंट टू होता है जो उन्होंने बताया, और बड़े कॉन्टिनेंट के लिए पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट टू होता है, ठीक है। तो ज्यादा अंतर उसमें हमको देखने नहीं मिलता है, कॉमन नियम निकल के सामने आया यहाँ पे, ठीक है, इसे बोलते हैं स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप कहते हैं। अब इसका जो ग्राफ है बेटा, ग्राफ को ध्यान से देखिएगा, इसके, इसके ग्राफ को आप ध्यान से देखिए कि ग्राफ में आपको ध्यान रखना है कि लॉग बेस स्केल वाला ग्राफ होता है तो वो स्ट्रेट लाइन में निकल होता है वो, ठीक है ना बेटा, टेन, टेन के मल्टीपल में स्ट्रेट लाइन में ग्राफ होता है। तो लॉग लॉग स्केल पे हमको क्या कैसा दिखाई पड़ा, तो याद रखना एग्जाम में गलती मत करना बेटा कि स्पीसीज एरिया आपसे पूछा उसने, ये एक एमसीक्यू है जो एग्जाम में आ सकता है बेटा। आपसे पूछा उसने कि लॉग लॉग स्केल पर स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप का ग्राफ क्या होगा, के तो हमने क्या कहा, हमने देखो अभी कितने पॉइंट लिखे हमने यहाँ पे, हम लिख के हमने क्या लिखा, हमने 21 पॉइंट लिखे यहाँ पे। पॉइंट नंबर 22 लेते हैं हम, ठीक है, स्पीसीज एरिया ग्राफ, ठीक है, लॉग लॉग स्केल पे बोला हमने तो कैसा आ गया ये, ऐसा आ गया, ठीक है ना, ठीक है। नॉर्मल ग्राफ बोला हमने यहाँ पे, ठीक है, लॉग पे नहीं लेके नॉर्मल ग्राफ बोला हमने यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, नॉर्मल ग्राफ लिया हमने यहाँ पे तो कैसा आ गया ये ग्राफ आया आपका, इस तरह का ग्राफ आया आपका यहाँ पे, ठीक है ना, ठीक है ना। तो ये फर्क है बेटा दोनों में के लॉग लॉग, तो याद रखना के। और ये ये जो, जो है इक्वेशन बेटा S equal to C A power Z, ये इक्वेशन आपको याद रखना है बेटा, ठीक है। और ये हम ऑलरेडी नोट कर चुके हैं लॉग लॉग स्केल वाला, हम जहां लॉग लिखा लॉग लॉग स्केल वाला है वो हम ऑलरेडी नोट कर चुके हैं। तो ये कर्व बेटा याद रखना आपको कि एरिया और स्पीसीज रिलेशनशिप का कर्व आपको याद रखना। ये limit up to a limit होता है, इसलिए कर्व आगे जाके जो है पैराबोला में कन्वर्ट हो गया वो, ठीक है ना, क्लियर। फिर आगे बढ़ते हैं बेटा यहाँ पर के देखो सिंपल सी बात यहां पर है कि एक साइंटिस्ट हैं डेविड टिलमैन के, पॉइंट कितने हो गए हमारे, हमने twenty, twenty three, point number 23 लिख रहे हैं यहां पे हम, डेविड टिलमैन, ठीक है, डेविड टिलमैन, ठीक है। क्या बताया इन्होंने, देखो देखिए एक स्टेबल कम्युनिटी जो होती है, कोई भी स्टेबल कम्युनिटी होती है वो आने वाले परिवर्तनों का विरोध करती है, रेजिस्टेंट होती है, उसके लिए उसमें बहुत अधिक परिवर्तन देखने नहीं मिलता है, या तो वो उसका जो है वो विरोध करती है और रेजिस्टेंट करती है, परिवर्तन इतने आसानी से उसमें होते नहीं है, या फिर रिसाइलेंट होती है। रिसाइलेंट का मतलब होता है कोई परिवर्तन यदि हमने कर दिया है तो वापस उसको रिकवर कर लेती है, उस कम्युनिटी को हम स्टेबल कम्युनिटी कहते हैं, ठीक है ना। मैन जो है मैन मेड कई सारे नेचुरल डिजास्टर होते हैं, कई बार हम लोग कुछ ऐसा करते हैं प्रकृति में जिससे उसको डैमेज होता है, तो एक स्टेबल कम्युनिटी आप उसको बोलोगे जिसमें कि कोई परिवर्तन हो, करने पर वो परिवर्तन या तो हो, विरोध करता हो अपने होने का, या फिर वो परिवर्तन होने के बाद वापस से नेचुरल कंडीशन को वो रिकवर कर ले वो, तो उससे बोलते हैं रिसाइलेंट कहते हैं। रिसाइलेंट का मतलब होता है कि डैमेज के बाद तुरंत को रिकवरी का होना, ठीक है। डेविड टिलमैन But David Tilman's long term ecosystem experiment, David Tilman ने क्या किया, इन्होंने लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम एक्सपेरिमेंट्स को किया इन्होंने, ठीक है। Using outdoor plots provide some tentative answer. Tillman found that the plot with the more species showed less year to year variation in total biomass के। तो इन्होंने कहा है कि वेरिएशन इन बायोमास, ठीक है, लेस when more biodiversity, ठीक है। क्या बतलाया इन्होंने, इन्होंने इकोसिस्टम की इकोसिस्टम स्टेबिलिटी के बारे में बतलाया इन्होंने। क्या बताया इन्होंने, कहा कि कहीं भी बायोमास के में अधिक वेरिएशन नहीं होगा, ये कम वेरिएशन बायोमास कम होगा जब मोर biodiversity होगी, ecosystem will be more stable, ecosystem उस समय जो है वो मोर स्टेबल होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इन्होंने बताया कि इंक्रीजिंग जो डाइवर्सिटी होती है वो मोर प्रोडक्टिविटी प्रोवाइड करती है, मोर उससे प्रोडक्टिविटी रहती है, और इसीलिए जो है हमको जो है वहां पर जो है ज्यादा परिवर्तन देखने नहीं मिलता है यहाँ पे के। तो किसी भी इकोसिस्टम की स्टेब्लिशमेंट के लिए, किसी भी इकोसिस्टम की स्टेबिलिटी के लिए जो है more biodiversity is favourable feature, David Tilman ने बताया के। इंपॉर्टेंट है, अभी तक एग्जामिनर की नजर नहीं गई इसके ऊपर, पर इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना इसमें के। फिर दूसरा हम बात करते हैं पॉइंट नंबर 23, बात करते हैं यहाँ पे हम रिबेट पॉपर हाइपोथेसिस। हाइपो किसने दिया? पॉल एहरलिक। पॉल एहरलिक कहां के थे? स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के थे, स्टैनफोर्ड के थे के पॉल एहरलिक। नोट कर लेना बेटा, इंपॉर्टेंट है 2021 के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है के रिबेट पॉपर हाइपोथेसिस, ठीक है, क्लियर। इन्होंने बताया कि जैसे एक प्लेन में, इन्होंने बताया जैसे एक एरोप्लेन में बहुत सारे रिबेट लगे होते हैं और पूरी बॉडी जो होती है उसमें क्या होता है, नॉर्मल स्क्रू नहीं लगाते हैं। नॉर्मल स्क्रू क्या होता है, वाइब्रेशन में खुल सकते हैं, तो रिबेट लगाते हैं। आपने देखा जीन्स के पॉकेट में रिबेट लगे होते हैं, तो ऐसे रिबेट जो है वो एरोप्लेन में सब जगह लगे होते हैं पूरी बॉडी में के। तो कहते हैं कि नॉर्मल एरोप्लेन में कई सारे रिबेट लगे होते हैं, हजारों लाखों की संख्या में रिबेट लगे होते हैं उसमें। और होता क्या है कि यदि हम एक रिबेट निकाल लें तो कोई इंस्टेंट फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन यदि लगातार हम रिवेट निकालते चले जाएं तो प्लेन काफी वीक पड़ सकता है और वो क्रैश कर सकता है, डैमेज हो सकता है। ऐसे ही प्रकृति में है कि एक प्रजाति खत्म होती ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, दो खत्म होती ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ऐसे करके यदि प्रजातियां स्पीसीज खत्म होती चली गई तो एक दिन पूरा पूरा इकोसिस्टम डैमेज कर जाता है। इसे बोलते हैं रिबेट पॉपर हाइपोथेसिस। एग्जाम में आएगा, इंपॉर्टेंट है बेटा के।
चलिए पॉइंट नंबर 24, पॉइंट नंबर 24 की बात करते हैं हम, ठीक है। लॉस ऑफ biodiversity, तो देखो बेटा आईयूसीएन ने क्या, आईयूसीएन क्या लिस्ट, आईयूसीएन जो है वो रेड डाटा लिस्ट के, रेड डाटा लिस्ट को वो रिलीज करता है, ठीक है। आईयूसीएन जो होता है रेड डेटा लिस्ट को रिलीज करता है और वो, वो क्या बताता है, वो इट वो बताता है कि कौन से ने, वो बताता है कि, कि, कि जो, जो कोई स्पीसीज है, कितनी प्रजातियां खतरे में हैं, कितनी इंडेंजर्ड है, कितनी जो है वो उनकी संख्या कम होती जा रही है, कितनी एंडेमिक स्पीसीज है, तो वो प्रजातियों का एग्जैक्टली स्टेटस क्या है उसको ये बतलाता है, ठीक है ना। ये बताता है कि जैसे कि तकरीबन 784 स्पीसीज का एक्सटिंक्शन हो चुका है, ठीक है। वो कहता है, अब देखो ये इतना फाइन डेटा है तो जनरली एनसीईआरटी से ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर जनरली ऐसे क्वेश्चन लेना प्रेफर नहीं करता है, पर मैंने कहा ना कोई भरोसा नहीं होता कई बार इन लोगों का, लेकिन मैं तब भी कहता हूं आपसे कि बेटा मतलब बहुत, लेकिन हम दिमाग में रखेंगे तो कभी मतलब बाई चांस हमें याद तो आ जाएगा ना, पर मुझे लगता नहीं कि ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनर को देना चाहिए, ठीक है। चलो तो लेकिन हम लिख लेते हैं, हम, हम क्या करते हैं, हम भरोसा नहीं करते क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड पेपर बनता है तो कई बार ऐसी चीजें पूछ लेते हैं, ठीक है। तो हमने क्या बोला, 784 एक्सटिंक्ट, ठीक है, इन 500 इयर्स, ठीक है, ठीक। उसमें से 338 वर्टिब्रेट हैं, ठीक है, शॉर्ट में लिखा हमने के 359 इनवर्टिब्रेट हैं, आई भी लिख दिया यहां पे हमने, ठीक है। 87 जो है वो प्लांट्स हैं, ठीक है। फिर जो रिसेंट एक्सटिंक्शन हुए, अब ये इंपॉर्टेंट है, ये मैच दी कॉलम, ये मैच दी कॉलम वाला क्वेश्चन है, ठीक है। डोडो बर्ड मॉरिशस, क्वेगा जिराफ के समान दिखता है, अफ्रीका थाइलेसिन लोमड़ी के समान दिखाई देता है, ऑस्ट्रेलिया ये विलुप्त हो गए, खत्म हो गए हैं, ठीक है ना। स्टीलर सी काउ, ठीक है, एक तरह से डॉल्फिन के समान दिखता था ये, ये रशिया से खत्म हो गया है, ठीक है, ये रशिया से खत्म हो गया, ठीक है। फिर टाइगर बाली जावा और कैस्पियन, ठीक है। इसमें से कई सारे इंडोनेशिया में मिलते हैं बेटा, कई टाइगर इंडोनेशिया के अंदर थे ये, ठीक है ना, ठीक, म्यांमार में थे कुछ, इंडोनेशिया में थे, तो ये जो है वो टाइगर की वैरायटी जो खत्म हो गई। तो याद रखो ये क्या, ये मैच दी, ये मैच दी कॉलम वाला है। डोडो कहाँ है? मॉरिशस में। क्वेगा अफ्रीका में गायब हुआ। थाइलेसिन ऑस्ट्रेलिया से, स्टीलर काउ रशिया से। के टाइगर की तीन जो वैरायटी खत्म हुई है वो क्या है बेटा, वो है आपकी जावन, कैस्पियन और बाली, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये क्या कि कुछ डेटा है ये। एग्जैक्टली मैंने आपसे क्या बोला कि यहां पर पर कुछ चीजें हैं जो हमको याद रखनी होंगी बेटा, है ना। बोर तो नहीं हो गए ना कि सुबह सुबह सर ने कहा सर कहां झिला रहे हो, सो गए, ठीक है, ऐसा नहीं करना भाई, ठीक है। तो कितने पॉइंट हो गए हमारे यहाँ पे, हम चलो हम पॉइंट हम हमने कहा ना हम नोट कर रहे हैं, पॉइंट नंबर 25 पे आते हैं हम, पॉइंट नंबर 25, ठीक है। अब देखो यानी तकरीबन हम कहते हैं मोर देन 15,500 के आसपास प्रजातियां जो होती है वो एक्सटिंक्शन के खतरे से झूल रही है वो, ठीक है, उनका एक्सटिंक्शन हो सकता है, ठीक है। इसमें से हम कहते हैं यहां पे जो खतरा, जिनको खतरा है, किसका खतरा है, एक्सटिंक्शन का खतरा है जिनको है, उसमें से 12% तो बर्ड्स हैं, 23% मैमल्स हैं, 32% एम्फीबियंस हैं, ठीक है, 31% जिम्नोस्पर्म है, ठीक है। मतलब सबसे बड़ा खतरा है एम्फीबियंस को, सबसे बड़ा खतरा है एम्फीबियन को, ये बन गया एमसीक्यू, ठीक है। सबसे बड़ा खतरा है एम्फीबियंस को, देन मैमल्स को, देन बर्ड्स को, ठीक है। और प्लांट्स में सबसे बड़ा खतरा, प्लांट्स में सबसे बड़ा खतरा किनको है, वो है जिम्नोस्पर्म को, अगेन एमसीक्यू में। तो एनिमल किंगडम के अंदर कौन सा ऐसा वर्ग है, एनिमल किंगडम के अंदर कौन सा ऐसा ग्रुप है जिस पर एक्सटिंक्शन का खतरा सबसे अधिक है, वो है एम्फीबियंस। 32% स्पीशीज जो एक्सटिंक्शन के करीब पहुंच चुकी है, उसमें से 32% एम्फीबियन है, ठीक है। फिर प्लांट किंगडम में सबसे बड़ा खतरा किन को है, वो है जिम्नोस्पर्म को है। पूरी की पूरी जो प्रजातियां एक्सटिंक्शन तक पहुंच चुकी है उसमें 31% जिम्नोस्पर्म है। ऐसे बेटा एमसीक्यू फ्रेम होता है, याद रखिएगा, ठीक है ना, क्लियर। अब पॉइंट नंबर 27, ठीक है, biodiversity लॉस, ठीक है, उसकी यदि हम बात करें यहां पे तो हम क्या बोलेंगे, biodiversity लॉस की हम बात करेंगे तो हम क्या बोलेंगे बेटा, हम बोलेंगे इससे क्या होता है, प्रोडक्टिविटी किससे होती है, प्लांट से होती है, वो घट जाती है, ठीक है।
इन्वायरमेंटल फ्लक्चुएशंस, ठीक है, चाहे वो सूखे से हो रहा हो, अधिक बारिश से हो रहा हो, वो बढ़ जाते हैं, ठीक है ना, है ना, ठीक। Environmental fluctuations and risk of extinction, risk of extinction, सीधे पूरा कर के, ठीक है। Environmental fluctuations and risk of extinction, वातावरणीय परिवर्तन होंगे, उससे गायब होने का, खत्म होने का खतरा बढ़ जाता है यहाँ पे हम, ठीक है ना। फिर मेरे पास जगह नहीं है तो मैं साइड में लिखता हूं यहाँ पे, पॉइंट नंबर 27 को ही हमने आगे, ठीक है, मेरे पास जगह नहीं इसलिए मैं खाली जगह में लिख रहा हूं, आप नीचे लिखिएगा इसको, ठीक है। फिर यहां पर क्या होता है बेटा, यहां पे जो है वो डिजीज एंड पेस्ट ये बढ़ जाते, खतरा जो है वो डिजीज और पेस्ट साइकिल का खतरा भी बढ़ जाता है। यदि biodiversity का लॉस होगा तो बीमारियां बढ़ेंगी, उन्हें फसलों को डैमेज करने वाले जो इंसेक्ट वो भी बढ़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि biodiversity check and balance, biodiversity क्या करती है कि वो चेक एंड बैलेंस है, एक प्रीडेटर प्री का एक पूरा बैलेंस, प्रीडेटर और प्रे का पूरा एक बैलेंस मेंटेन रहता है, ठीक है। चलिए पॉइंट नंबर 28 पे आते हैं यहाँ पे हम, ठीक है। What are the causes of biodiversity loss के कारण क्या होते हैं, तो हम बोलेंगे यहां पे evil quadrat, evil quartet, evil quartet is the reason. अब ये क्या है, इविल क्वार्टेट का मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि हमने ऐसे बना दिया, हमने इसको, हमने कहा चार चीजें होती हैं जो biodiversity का लॉस करती हैं। पहला हमने बोल दिया ऐसा लिख के habitat loss and fragmentation, habitat का दो हिस्सों में टूट जाना, ठीक है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन एक ही चीज है। हैबिटेट लॉस में क्या होता है कि पूरा हैबिटेट खत्म कर दिया, फ्रेगमेंटेशन में बड़े हैबिटेट को आपने तीन अलग अलग हिस्सों में बांट दिया आपने, ठीक है। फिर ओवर एक्सप्लॉइटेशन, ठीक है, क्या होगा बेटा, दूसरा क्या होगा, दूसरा होगा ओवर एक्सप्लॉइटेशन के, तो एक, तो, एक तो क्या हुआ बेटा, एक तो हुआ हैबिटेट लॉस, दूसरा क्या हुआ, दूसरा हुआ ओवर एक्सप्लॉइटेशन, ठीक है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्या होगा बेटा, तीसरा होगा एलियन स्पीसीज इन्वेजन, ठीक है ना, मतलब हमने क्या किया, हमने बाहर से एलियन स्पीसीज इन्वेजन, क्या पूरा लिख लिया आप, ठीक है, एलियन स्पीसीज इन्वेजन, बाहर से कोई प्रजाति को लाके वहां पे छोड़ दे जो नेचुरली प्रेजेंट नहीं थी, ठीक है, ठीक। इसके बाद क्या होगा बेटा, लास्ट जो है नंबर 4 पे क्या आएगा, नंबर 4 पे आएगा बेटा को एक्सटिंक्शन के, एक दूसरे पर एक स्पीसीज यदि गायब होगी तो दूसरी जो उसके ऊपर डिपेंडेंट थी वो अपने आप गायब हो जाएगी, के को एक्सटिंक्शन, ठीक है, ये हो गया है आपका इविल क्वार्टेट। क्या मतलब चार ऐसे पहलू हैं जो biodiversity का लॉस करते हैं, तो इन्हें हम इविल क्वार्टेट कहते हैं। इसमें क्या शामिल है? हैबिटेट लॉस, फ्रेगमेंटेशन, दूसरा क्या शामिल है बेटा इसके अंदर जो है ओवर एक्सप्लॉइटेशन, थर्ड क्या शामिल है इसके अंदर, थर्ड शामिल है एलियन स्पीशीज इन्वेजन, फोर्थ शामिल है को एक्सटिंक्शन के। सिंपल सा मतलब ये है कि जहां जीव रहते हैं उनके आवास को, हैबिटेट को आप डिस्ट्रॉय कर देंगे तो वो खत्म होने लगेंगे, उनको दो हिस्सों में, कई हिस्सों में तोड़ देंगे, फ्रेगमेंटेशन कर देंगे तो वो खत्म होने लगेंगे। ठीक है, दूसरा इसके अलावा क्या है, वो है कि आपने क्या किया, आपने जो है वो किसी एक एनिमल का आपने ज्यादा शिकार किया, ज्यादा शिकार किया, आपने ओवर एक्सप्लॉइटेशन किया तो वो भी खत्म हो जाएगा। ठीक है, जैसे स्टीलर सी काउ को रशिया में जो स्टीलर सी काउ है ना, उसको मार मार के रशियन खा गए पूरा। ठीक है, ऐसी मॉरिशस में डोडो पक्षी है ना, वो मनुष्य का, का, का ह्यूमन को बड़ा पसंद करता था, ह्यूमन के पास चला जाया करता था, छोटा सा पक्षी था वो, उसको मार मार के खा गए लोग। ठीक है, एलियन स्पीसीज इन्वेजन में बाहर से प्रेजेंट ऑस्ट्रेलिया की जो रैबिट, रैबिट प्रॉब्लम है, खरगोश को लाके ऑस्ट्रेलिया में छोड़ दिया, नेचुरली प्रेजेंट नहीं था, आज ऑस्ट्रेलिया में खरगोश भरे पड़े इनके, मतलब वो खतरनाक हो गए, पूरी फसल की फसल चौपट कर देते हैं उठ के, तो बाहर की प्रजातियां खतरा बन जाती है कई बार। और को एक्सटिंक्शन में एक यदि मान लीजिए फिग, फिग वास्प खत्म हो जाए तो फिग खत्म हो जाएगा, फिग प्लांट खत्म हो जाए तो फिग वास्प खत्म हो जाएगा, एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट प्रजाति होती है, एक खत्म होगी दूसरी अपने आप खत्म हो जाएगी। ठीक है ना, क्लियर। अब देखो बेटा, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन में हम अब पॉइंट नंबर 29 पे आते हैं, पॉइंट नंबर 29 पे आते हैं यहाँ पे हम। ठीक है, क्या बोलते हैं हैबिटेट लॉस और फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है बेटा कि हम सबसे अधिक है जो हैबिटेट लॉस का सबसे the most dramatic example of habitat loss come from the tropical rain forest. ठीक है ना, ठीक, वंस कवर ट्रॉपिकल रेन, हम यहाँ पे बोलते हैं, यहाँ, यहाँ पे लिखते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ठीक है, R A I N rain forest, ठीक है ना, ये कितने हो गए बेटा, ये 14% थे एक समय ये, ठीक है, जो अभी घटकर हो गए हैं 6% हो गए, ठीक है, ये घट गए हैं, ठीक है, बड़ा हैबिटेट। और ये क्या है, लंग्स, ये क्या होते हैं, ये होते हैं लंग्स ऑफ द प्लेनेट, हमारी धरती के फेफड़े कहलाते हैं, ठीक है, ठीक है, अमेज़न के फॉरेस्ट जो है वो जो ब्राजील में है वो लंग्स ऑफ द प्लेनेट कहलाते हैं, ठीक है, तो यदि आप इनको डैमेज करोगे तो biodiversity घटेगा यहाँ पर, ठीक है। फिर ओवर एक्सप्लॉइटेशन की बात करें हम तो पॉइंट नंबर 30 पे हम आते हैं। पॉइंट नंबर 30 हमने क्या कहा, हमने कहा कि ऑलरेडी बात समझ चुके हैं हम कि स्टीलर सी का हुआ, पैसेंजर पिजन हुआ, के ये प्रजातियां पिछले 500 वर्षों में खत्म हो गई, कारण ये कि इनका बहुत शिकार ओवर एक्सप्लॉइटेशन का किया गया, क्या, ठीक। फिर आते हैं हम एलियन के। अब ये बेटा एलियन स्पीसीज इन्वेजन जो है ना, ये neet 2021 के एक्सपेक्टेड, देखो चार पांच छह जगह मैंने बताया, एक ना एक क्वेश्चन पक्का आएगा उसमें से, ठीक है। ये एलियन स्पीसीज इन्वेजन की हम बात कर रहे हैं, वो कौन सा बेटा, से नाइल पर्च, कहां पर, लेक विक्टोरिया, कहां पर है ये? ईस्ट अफ्रीका, ठीक है। दूसरा इसके अलावा क्या बेटा, दूसरा इसके अलावा है गाजर घास, कैरेट ग्रास जानते हैं हम, ये भी एलियन स्पीसीज के। फिर लेंटेना, लेंटेना प्लांट, ठीक है। फिर इकॉर्निया वाटर हाइसिंथ, जलकुंभी जो है ना, ठीक है। फिर अफ्रीकन केटफिश, नाम क्या है इसका? क्लैरियस, ठीक है। ये हमारे रिवर में छोड़ दी गई थी लाके, और ये दूसरी प्रजाति को से कॉम्पीट करने में ये तेज ग्रो करती है, दूसरी प्रजाति को जो है वो के लिए वो खतरा बन चुकी है। जो लोकल जो कैटफिश हैं वो इसके कंपटीशन से खत्म होने लगी हैं अब धीमे धीमे के। तो ये एलियन स्पीशीज जो पूरे इकोसिस्टम को जो है वो डैमेज कर दी। कैरेट ग्रास का प्लांट तेजी से बढ़ता है, बाकी प्लांट को न्यूट्रिशन नहीं मिलता उससे, और ये हर खाली जगह में तेजी से सक्सेसफुली बढ़ जाता है। के तो क्या होता है कि कॉम्पिटिशन बढ़ने से जो है दूसरी प्रजातियां खत्म होने लगती हैं वो, ठीक है। फिर को एक्सटिंक्शन मैंने आपको बताया बेटा कि एक प्रजाति पे से दूसरी इतनी क्लोजली रिलेटेड होती है कि यदि एक खत्म होगी दूसरी अपने आप खत्म हो जाएगी। जो प्लांट होते हैं उनके पॉलिनेटर से हम बात करें बेटा, हम जो है वो आ, हम बात करते हैं फिग बास्ट की बात करते हैं, फिग प्लांट की बात करते हैं, हमके यक्का प्लांट की बात करते हैं हमके, तो देर आर सर्टेन प्लांट जिन जो एक पर्टिकुलर जो है वो जैसे टेजिटस मॉथ होता है उस, उस पर यक्का, यक्का प्लांट के पॉलिनेशन में वो हेल्प करता है। फिग बास्ट ब्लास्टोफेगा इंसेक्ट जो है वो फिग प्लांट के पॉलिनेशन में हेल्प करता है। के there are plants and pollinator connection, यदि सारे इंसेक्ट खत्म हो जाए, पॉलिनेटिंग इंसेक्ट खत्म हो जाए तो प्लांट भी खत्म हो जाएंगे वो, ठीक है। ठीक, अब प्रश्न उठता है कि कितने पॉइंट नोट किए हमने यहाँ पे अभी तक, देखते हैं हम, हाँ टू थर्टी, पॉइंट नंबर थर्टी वन, ठीक, conservation of biodiversity, ठीक है। अब इसके लिए क्या होता है, इसके लिए लोग बाग कहते हैं भाई कि तीन, तीन दृष्टिकोण इसके लिए जाते हैं। एक होता है कि भाई नैरो, ठीक है, एक होता है कि हम कहते हैं कि ये जो, जो, जो विजन है, जो, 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 जो क्राइटेरिया है इसको कि हमें क्यों जो है वो biodiversity को सेव कर, सेव करना है, तो एक होता है narrow approach, narrow, narrow criteria, narrow utility, narrow utilitarian, क्या हम बोलेंगे इसको हम, एक क्या हो गया बेटा, हमने कहा कि जो है एक हो गया आपका नैरो, एक हो गया आपका नैरो, आप लिख लेना बेटा इसको, मेरा उड़ गया है, नैरो यूटिलेरियन, है ना, ठीक है। इसमें क्या, इसमें जो है वो यूजेस फॉर ह्यूमन वेलफेयर, ठीक है ना। मतलब मनुष्य के लिए हमको, मनुष्य के लिए हमको आ, कुछ चीजें चाहिए, इसलिए हमको पौधों की biodiversity को सेव करना चाहिए हमको, ठीक है ना। मतलब जो 25%, 25% ऑफ ड्रग्स, 25% जो ड्रग्स हैं, मेडिसिन हैं, वो कहां से आती हैं? वो आती हैं प्लांट से आती हैं वो, ठीक है ना, क्लियर है ना, ठीक। और इसके अलावा हम बात करते हैं बेटा, अब एक यहां पर जो एक टर्म हमारे काम का है, बहुत काम का टर्म यहां पर जो वो है बायो प्रोस्पेक्टिंग। मतलब ये है बेटा कि आपको ये पता लगाना है कि कोई प्रजाति स्पीसीज, कोई जो है प्लांट स्पीसीज, एनिमल स्पीसीज जो है वो उसमें क्या ऐसे कैरेक्टरिस्टिक है कि जो हमारे बहुत काम आ सकते हैं और उसका क्या भविष्य में क्या संभावनाएं उसकी हैं। तो क्या लिखा है यहां पर, लिखा है exploring molecular genetic and species level diversity for product of economic importance के। एंड बायो प्रोस्पेक्टिंग में क्या करते हैं हम कि जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस का जो प्रोडक्ट है भविष्य में हमारे काम आ सकता है या अभी हमको काम आ रहा है, उसके बारे में हम उसकी मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स और स्पीसीज लेवल की डाइवर्सिटी का पता लगाते हैं हम प्रोडक्ट में कि ये कहां कहां मिलता है, किस प्रकार का है, कैसे ग्रो कर सकता है, कैसे इसका हम और इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सब बायो प्रोस्पेक्टिंग के अंदर आता है बेटा। के तो exploring molecular genetic and species level diversity for product of economic importance. तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जो प्रोडक्ट है वो, वो जेनेटिक स्तर पर, मॉलिक्यूलर लेवल पर, स्पीसीज के लेवल पर उनकी किस तरह की डाइवर्सिटी है, कहां कहां पाए जाते हैं, किस प्रकार से उनका यूज कर सकते हैं, वो सब बायो प्रोस्पेक्टिंग के अंदर आता है, ठीक है। फिर दूसरा है कि ब्रॉड यूटिलिटेरियन क्राइटेरिया। दूसरा होता है broad utilitarian criteria. Broad utilitarian criteria क्या बोलता है? वो कहता है ब्रॉड, आप लिखना बेटा पूरा, क्या ब्रॉड यूटिलिटेरियन के, ब्रॉड यूटिलिटेरियन, ठीक है ना। इसमें क्या बोलता है आपसे, वो कहता है कि हमें, हमें biodiversity इसलिए सेव, सेव करना चाहिए क्योंकि ये इकोसिस्टम सर्विसेज में, इकोसिस्टम सर्विसेज में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। And why we, we, we have to save the biodiversity, क्योंकि ये हमारा पूरा वर्किंग सिस्टम है, हमारा जो, जो पूरा इकोसिस्टम चल रहा है उसमें ये मेजर रोल प्ले करते थे। ये ब्रॉड यूटिलिटेरियन क्राइटेरिया हो गया यहाँ पे हम, ठीक है ना। जैसे हमारी जो ऑक्स, जो प्यूरिफिकेशन होता है, सी ओ टू को, को एब्जॉर्ब करके ऑक्सीजन को छोड़ना, लंग्स ऑफ द प्लेनेट के रूप में अमेज़न के फॉरेस्ट काम कर रहे होते हैं, तो द इकोसिस्टम पूरा मेंटेन इसलिए है क्योंकि उसके अंदर जो है एक पूरा चेक एंड बैलेंस बना हुआ है और biodiversity को मेंटेन रखेंगे हम तो वो हमारे पूरे हम सबके जिंदा रहने के लिए वो जरूरी है, ठीक है। और फिर तीसरा क्राइटेरिया होता है, वो होता है थर्ड होता है बेटा, वो होता है इथिकल, इथिकल क्राइटेरिया। अब वो क्या बोलता है, बोलता है भाई सबको जीने का अधिकार है, माइक्रोब को भी जीने का अधिकार है, प्लांट को, एनिमल को, सबको जीने का अधिकार है, धरती सबकी है, हमारी नहीं है कि हमको अकेले अपने ग्रीड के चलते, अपने लालच के चलते धरती को डैमेज नहीं करना चाहिए। ये इथिकल क्राइटेरिया हो गया, ठीक है, क्लियर। चलिए अब कैसे कि हम जो है वो, आप पॉइंट का सही नंबर डाल लेना, मैं 32 डाल रहा हूं पॉइंट नंबर के, ठीक। यानी हम कैसे ने हाउ टू के, यानी स्टेप्स टू कंजर्व biodiversity के, यानी biodiversity को बेटा कंजर्व करने के लिए क्या स्टेप हम उठा सकते हैं। देखो नंबर एक, आपको क्या करना है, जो जहां पर है, जो जहां पर है उसको वहीं पर आप उसको प्रोटेक्ट कर लें आप उसको। क्या आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे नंबर एक, पहला जो है जो जहां पर हो, ठीक है, जो जहां पर हो वहीं सुरक्षित कर दो, भूलेंगे नहीं आप इसलिए के, है ना, whatever present in any place protect it, this that that thing. क्या जो भी जहां प्रेजेंट है उसको वहीं प्रोटेक्ट कर लो। इसके लिए क्या करोगे आप, इसके लिए आप क्या करोगे, आप इसके लिए क्या करोगे, आपने कहा जो जहां पर है उसको वहीं प्रोटेक्ट कर दें, इसके लिए आप वर्ड यूज करोगे इन सिटू। जो सिचुएशन जहां पर है वहीं के अंदर आपने इसको जो है वो कंजर्व कर दिया, इसको इन सिटू कंजर्वेशन बोलोगे इसको आप, ठीक है। इसमें क्या शामिल होगा इसके अंदर, इसके अंदर आप क्या करोगे बेटा, अब इसमें आप जो है वो, इसमें आप क्या करोगे, हॉट स्पॉट्स बनाओगे इसमें आप, ठीक है, इसमें आप नेशनल पार्क बनाओगे, इसमें आप, इसमें आप सेंचुरी बनाओगे आप यहां पे, ठीक है, है ना। और इसका पर्पस क्या है, जो एंडेमिक प्रजातियां हैं जो जहां पर एक जगह पर पाई जाती हैं दूसरी जगह पर नहीं मिलती हैं, उनको हम यहां पर इससे प्रोटेक्ट कर सकते हैं हम, ठीक है ना, क्लियर। जो जहां पर है वहां उसको प्रिजर्व कर दो आप, एक तरीका तो ये होगा के। अब रही बात हॉट स्पॉट की बात करें बेटा हम, तो याद रखेंगे हम क्या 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 करेंगे बेटा, हॉट स्पॉट जो होता है, देखो यहां पे क्या होता है आपको, हॉट स्पॉट की खास बात क्या है, यहाँ पे स्पीसीज, थोड़ा ठीक से लिखता हूं इसको यार, तो तुमको मजा नहीं आएगा देख के कि सर कैसा लिख रहे हो गंदा गंदा, ठीक है ना, ठीक है। स्पीसीज रिचनेस अधिक होती है, ठीक है, एंडेमिज्म अधिक होता है किसके में, हॉट स्पॉट की बात कर रहे हैं हम। हॉट स्पॉट में जो हाई डिग्री ऑफ एंडेमिज्म मतलब होता है ये प्रजाति वहीं पाई जाती है, कहीं और नहीं पाई जाती, तो उसे हम एंडेमिज्म कहते हैं। हॉटस्पॉट में दो क्राइटेरिया होना चाहिए, एक तो वहां पर स्पीसीज रिचनेस अधिक होना चाहिए और वैसी प्रजातियां कहीं और नहीं पाई जाना चाहिए, ठीक है। तो वो हो गया, क्या हो गया बेटा, यानी यहां पर जो है, जो इनको हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे पहचानते हैं, यहाँ पे high level of species richness होता है और हाई डिग्री ऑफ एंडेमिज्म होता है। ठीक है, टोटल 34, यानी कुल कितने हैं हॉटस्पॉट, टोटल 34, 34 हॉटस्पॉट जो है वो ग्लोबली प्रेजेंट है। क्या एनसीईआरटी का डेटा ही लेंगे हम, 34 हॉटस्पॉट जो है ग्लोबली प्रेजेंट है। और इसमें से लिखा हुआ है एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है, इसमें से तीन जो है, तीन जो है वो कहां पर है बेटा, इसमें से तीन जो है वो ऐसे hotspot, three of these hotspot, Western Ghat, Sri Lanka, Indo Burma and Western Ghat and Sri Lanka, दूसरा इंडो बर्मा, थर्ड हिमालय जो है वे हमारी कंट्री में की के, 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 के आसपास के बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट में शामिल होते हैं। दूसरा कोई डेटा हमें यूज नहीं करना, हमें एनसीईआरटी का डेटा बेटा यूज करना सिर्फ, ठीक है ना, याद रखिएगा इसको, ठीक है, नोट कर लीजिए इनको जगह को। पॉइंट नंबर 33, ठीक है, तो क्या होता है बेटा इन सिटू में, मैंने क्या कहा, इन सिटू कंजर्वेशन में क्या शामिल हो गया आपका, हॉटस्पॉट आ गया, ठीक है, नेशनल पार्क आ गया आपका, नेशनल हॉटस्पॉट 34 है, नेशनल पार्क इंडिया में, ये वर्ल्ड में, इंडिया में 3 है, ठीक है, 34 ग्लोबली और इंडिया में 3 है। नेशनल पार्क इंडिया के अंदर कितने हैं बेटा, यहां पे लिखा हुआ है इसमें नेशनल पार्क 90 नेशनल पार्क है। फिर बायोस्फीयर रिजर्व, बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं, 14 है, ठीक है। संख्या याद रखना है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कैसे नहीं लिख रहा हूं मैं ये, ठीक है ना, लिख रहा हूं, सोच के लिख रहा हूं बैठ के। तो ये आंकड़े बदल चुके हैं हालांकि, पर एनसीईआरटी में उधर रखे बेटा, एग्जाम में वही पूछे जाते हैं, इसलिए याद रखिए कि हॉटस्पॉट टोटल 34 है और इंडिया में, इंडिया में ये पूरी धरती पे जो है वो जो है वो 34 है। और इंडिया में हम देखें, इंडिया में ये बना दिया हमने इंडिया, ठीक है, समझ लो इंडिया है, अब छोटे से ऐसी बनेगा ना बेटा के, इंडिया में 3 है, नेशनल पार्क 90, बायोस्फीयर, अ, रिजर्व जो है वो, अ, 14, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 448 जो है वो प्रेजेंट के। फिर पॉइंट नंबर 34, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेक्रेड ग्रोव, ठीक है, बहुत अच्छे फॉरेस्ट होते हैं। मैं मेघालय गया था, मैंने देखा था बेटा, बहुत ही अच्छे होते हैं इनके सेक्रेड ग्रोव फॉरेस्ट के, मतलब ऐसे होता है नेचुरल बिल्कुल है ना, वहां पे जो है वो ट्राइबल कम्युनिटी ने उनको बहुत पवित्र मानते हैं और उसको ना अभी तक प्रोटेक्ट कर रखा है, उसमें कोई भी एक्टिविटी अलाउड नहीं होती, कोई भी किसी तरह का पत-, इवन लोग पत्ती तक, यानी फूल नहीं तोड़ते हैं, पत्ती नहीं तोड़ते हैं, ठीक है। सेक्रेड ग्रोव फॉरेस्ट कहाँ कहाँ है बेटा ये, ये है आपके खासी, नोट करना है, आलस नहीं करना, खासी एंड जयंतिया हिल्स मेघालय, ठीक है। दूसरा क्या है बेटा, अरावली हिल कहां पर, राजस्थान, ठीक है। तीसरा क्या है, वेस्टर्न घाट कर्नाटक, महाराष्ट्र, ठीक है, इसके अलावा लिखा है यहाँ पे Western Ghat region of Karnataka, Maharashtra and Surguja Chanda Bastar of MP के, एमपी में सरगुजा, बस्तर एंड चांदा। आप ठीक से लिखना बेटा, क्या ठीक है, मैं डॉक्टर ऐसी हैंडराइटिंग है तो ऐसी गंदे गंदे से लिख देता हूं मैं, ठीक है ना, ठीक, पर आप ठीक से लिखना इसको, ठीक है। सेकंड ग्रुप कहां पर है, तो ये क्या होता है बेटा, ये क्या, ये, ये एक्चुअली ऐसे फॉरेस्ट होते हैं अपने जिनको लोग पवित्र मानते हैं और यहाँ इनको, इनमें कोई भी जो है वो आ, कोई इनको डैमेज नहीं करता है, ठीक है ना, ठीक। ये सबसे अच्छा तरीका है प्रोटेक्ट करने का। ये point number thirty five, ex situ conservation, ठीक है, ठीक है, उठा लाओ और सुरक्षा करो, ठीक है, उठा लाओ मतलब जहां पे खतरा लग रहा है ना उसको, उसको उठा लाओ, अपने पास रखो संभाल के। क्या होगा इसके लिए, इसके लिए आप बनाओगे जू बनाओगे, ठीक है, एनिमल के लिए, ठीक है, आप बॉटनिकल पार्क बनाओगे, बॉटनिकल गार्डन, बॉटनिकल गार्डन बनाओगे आप, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सफारी बनाओगे आप, मतलब उठा लाओ सुरक्षा करो कि ये हो गया पर्पस इसका के, ये हो गया भाई सिंपल, मैं कह रहा हूं आपसे कि जो जहां पे वहां सुरक्षा करो इंसिटू कंजर्वेशन के, एक्स टू मतलब जो जहां से सिचुएशन को अपने चेंज कर दिया बाहर वाले क्या आपके, तो क्या हो गया, वो आपका हो गया ये जो है, ठीक है बेटा, ये क्या हो गया आपका, ये आपका हो गया है एक्स टू कंजर्वेशन हो गया आपका ये, ठीक है बेटा, है ना। तो एक्स टू कंजर्वेशन बेटा उठा लाओ, सुरक्षा करो, जू, बॉटनिकल गार्डन, सफारी, ठीक है ना। अब देखो एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, इसमें आखिरी पॉइंट पे पहुंच चुके हैं हम, पॉइंट नंबर 36, ठीक है, वो क्या है बेटा, वो है अर्थ समिट, ठीक है, सम्मेलन कब हुआ था ये, ठीक है, ये है सीबीडी के, यानी convention of biological biological diversity, CBD कहते हैं बेटा, इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए कि कहां हुआ था ये, ब्राजील में, रियो जो है रियो सिटी में, के Rio city, Rio de Janeiro, Rio city में हुआ था। कब हुआ था ये, 1992 में हुआ था, ठीक है बेटा, है ना। और इसमें क्या biodiversity के ऊपर चर्चा की गई थी बेटा। और फिर इसका ही फॉलोअप, इसका ही फॉलोअप पॉइंट नंबर 37, World summit, world summit on sustainable development, note कीजिए, ठीक है। कहां हुआ था ये? ये हुआ था आपका साउथ अफ्रीका जोहान्सबर्ग में, के जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में हुआ था ये। और ये कब हुआ बेटा? ये ये आपका हुआ था 2002 में। कब हुआ था ये? 2002 में हुआ था ये, ठीक है, है ना। तकरीबन 190 कंट्रीज ने इसमें जो है पार्टिसिपेट किया था। छोटे छोटे डिटेल में पता होना चाहिए आपको, ठीक है ना बेटा। अर्थ समिट जो convention of biological diversity Rio city में हुआ था, ब्राजील के अंदर 1992 में हुआ था। World summit on sustainable development Johannesburg South Africa में हुआ था, 2002 में हुआ था और 190 कंट्री ने भाग लिया था। और 2010 जो में जो, जो है वो आ, आ, तकरीबन ऐसा का 190 कंट्री जो है वो 2010 तक जो है वो जुड़ चुकी थी biodiversity को सेव करने के लिए, ठीक है ना, क्लियर। चलिए, तो यहां पर जो है बात हमारी खत्म होती है इस चैप्टर की। और देखो आज क्या किया हमने, हमने बेसिकली आज जो है कुछ देखो चैप्टर में क्या है, बहुत सारे पॉइंट, छोटे छोटे पॉइंट बहुत सारे थे, हमने हमने उनको एक जगह पे लिखा के 35-36 पॉइंट निकाले। और आप उठा के देखना, मैं कह रहा हूं आपसे, कोई भी किताब उठा के देखना, आपको लगेगा कि इन पॉइंट के बाहर मतलब 99% क्वेश्चन इन्हीं पॉइंट पे आता है, ठीक है। इसलिए अब आपके पास में दो पन्ने का जो नोट्स है ना, इसको बार बार आपके पास ऐसा होना चाहिए कि 15 मिनट 20 मिनट में आप एक चैप्टर को रिवाइज कर लें। इससे मल्टीपल रिवीजन होंगे हमारे, हमारे मल्टीपल रिवीजन होंगे और कोर कॉन्सेप्ट को हम कभी भूलेंगे नहीं, ठीक है। आपको मेरे से मिलने आना है नहीं आना, ठीक है। आपको मेरे से मिलने जो है वो फेलिसिटेशन सेरेमनी में आपको आना है नहीं आना, आपको आना है, आना है मतलब आपको पढ़ना है, ठीक है ना, ठीक है। मतलब मैं चाहता हूं कि आपके साथ मेरा भी, अरे मेरा भी ऐसा आपके साथ एक फोटोग्राफ हो के इसमें सबसे खुश आप नहीं, सबसे खुश मैं हूं इसमें, ठीक है ना, ठीक। तो इसके लिए मेहनत करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा बेटा, है ना, ठीक है। चलिए, तो पढ़ते रहिए बेटा, मेहनत करते रहिए, ऑल द बेस्ट।